वेलकम डियर स्टूडेंट्स, आज हम कवर करेंगे echinodermata फाइलम को। देखो सबसे पहले इसके नाम से हमें क्या पता चलता है, echino means spiny, derma, derma means skin. Actual में ये दो शब्दों से मिलकर बना है स्पाइनी स्किन। अगर आप इसको देखोगे विजुअली, अगर आपके सामने echinodermata का कोई एनिमल आ जाए तो उसकी स्किन पे बहुत छोटे छोटे आपको कांटे से मिलेंगे, ठीक है। दैट इज द रीजन इनको echinodermata बोलते हैं। अब बच्चों अगर इसको हम एक डायग्राम ड्रॉ कर लें तो हमें एग्जैक्टली पता चल जाएगा कि इसके अंदर कहाँ कहाँ पे क्या क्या पार्ट्स होते हैं। तो सबसे पहले मैं इसका एक डायग्राम लेता हूँ, एक एग्जाम्पल है Star fish का। तो Star fish को हम यहाँ पे ड्रॉ करते हैं, उससे हमें पता चल जाएगा कि ये कैसे अपीयर होते हैं। सो बच्चों मान लीजिए ये हमने Star fish बना ली एक, ठीक है। अब अगर इसकी पूरी बॉडी पे आप देखोगे so you will observe this type of small spines, okay, और इसीलिए इनको हम बोलते हैं स्पाइनी स्किन एनिमल्स। अब अगर इसी डायग्राम को हम इनके अंदर से देखें, अगर मान लो कि ये तो हमने चलो ऊपर से देख रहे हैं, अगर इसके अंदर का पार्ट हम देखते तो हमें क्या अपीयर होता। इसकी स्किन के निचले हिस्से में बोनी एंडोस्केलेटन होता है, बोनी छोटे छोटे है ना, ऐसे बोन के प्लेट्स होती है लाइक दिस, लाइक दिस, जो इसको अंदर से स्ट्रेंथ प्रोवाइड कर रही है, like this everywhere small bony plates. ये अंदर की तरफ है बच्चों, ठीक है। अब इन्हीं प्लेट्स में से कुछ बोन्स ऐसी भी होती है जो वर्टिकली ऊपर की तरफ होती है, ठीक है ना। वर्टिकल का मतलब ऊपर की तरफ, तो कुछ इन्हीं में बोन ऐसी होती है लाइक दिस, वर्टिकल ऊपर की तरफ। और क्योंकि ये कुछ बोन्स ऊपर की तरफ होती है तो उसके कारण जो स्किन होती है वो ऐसी हो जाती है, ठीक है। इन वर्टिकल बोन्स के कारण कहीं कहीं से स्किन लाइक दिस, तो स्पाइनी स्किन इस कारण अपीयर होती है क्योंकि कुछ जगह पे क्या होता है, जो ये बोनी एंडोस्केलेटन है यहाँ पे कुछ प्लेट्स वर्टिकल होती है, ठीक है। सो अंदर की तरफ क्या है, बोनी एंडोस्केलेटन। और ये बच्चों बोनी एंडोस्केलेटन जो है ये कैल्शियम कार्बोनेट का बना हुआ है, इसको बोलते हैं calcareous endoskeleton, ठीक है, कैलकेरियस का मतलब होता है जो कैल्शियम कार्बोनेट का बना हुआ हो। तो ये अंदर इस तरह के छोटे छोटे बोन के छोटे छोटे पीसीज आप इसमें देख सकते हैं, और कुछ बोन्स के जो पीसीज हैं वो वर्टिकल हैं, जिसके कारण स्किन जो होती है वो ऊपर की तरफ ऐसे उठी हुई होती है, और इनमें स्पाइंस जो है वो आप अपीयर इनमें होते हैं। अब ये जो भी ऑर्गेनिज्म है ये सारे के सारे ऑर्गेनिज्म बच्चों मैराइन है, ऑल आर मैराइन। कोई भी फ्रेश वाटर ऑर्गेनिज्म इनमें नहीं होता है echinodermata में, जितने भी होते हैं सारे के सारे मैराइन होते हैं। अच्छा बच्चों, एक चीज सभी बच्चे ध्यान रखेंगे यहाँ पे कि जब भी मैराइन की बात चले तो तीन फाइलम के ऑर्गेनिज्म टोटली मैराइन होते हैं। एक तो टीनोफोरा, हम ऑलरेडी कर चुके हैं टीनोफोरा। एक बच्चों अभी आज जो कर रहे हैं echinodermata, और एक हेमिकॉर्डेटा। सभी बच्चे ध्यान रखेंगे कि ये तीन जो फाइलम है हेमिकॉर्डेटा, इनके ऑर्गेनिज्म सिर्फ और सिर्फ क्या होते हैं, मैराइन। कोई भी फ्रेश वाटर फॉर्म इनमें नहीं होती है, ठीक है, ओनली मैराइन। अब इन बात करते हैं इनके बॉडी organisation के। बच्चों इनके अंदर बॉडी सिस्टम, इनका जो बॉडी organisation है, this is organ system, well developed organ system है बच्चों, ओके। और बाकी कुछ कॉमन सी बातें जैसे कि हम हर एक के केस में करते ही हैं, लाइक जर्म लेयर की बात करें तो सारे के सारे अब तो triploblastic ऑर्गेनिज्म आ रहे हैं, all are triploblastic, that means three germ layers present होती है, ectoderm, mesoderm, endoderm, okay. Coelom इनमें प्रेजेंट होती है, that is the reason they are coelomate. Symmetry की अगर बात करें तो सिमिट्री पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ध्यान से सुनिएगा इस पॉइंट को। इनका जो लार्वा होता है बच्चों, लार्वा बाइलेटरल सिमिट्री शो करता है, बट जब ये अडल्ट हो जाते हैं तो ये रेडियल सिमेट्री शो करते हैं, okay, very very IMP. Larva bilateral symmetry show करता है, अडल्ट रेडियल सिमेट्री। तो यहाँ पे एक अडल्ट, जैसे Star fish का हमने डायग्राम बनाया था, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये रेडियल सिमेट्री है क्योंकि ये अडल्ट का केस है, ठीक है। रेडियल का मतलब आप कहीं से भी इसको ऐसे कट करोगे तो ये इक्वल हाफ में डिवाइड होगा, कहीं से भी आप किसी भी सेंटर से ऐसे पॉइंट करके कट करोगे तो दैट इज रेडियल सिमेट्री। अब इनका जो सबसे मेन फीचर है बच्चों वो है इनका water vascular system. जो इनका मेन फीचर है वो क्या है, water vascular system. क्या है water vascular system? अगेन बच्चों मैं एक Star fish बना रहा हूं और उसी के अंदर मैं दिखाता हूं आपको water vascular system क्या होता है। देखिए अब इसके अंदर water vascular system क्या है, इसके अंदर छोटी-छोटी ट्यूब्स बनी हुई है। Internally you will find tubes like this, और ये ट्यूब्स बीच में आकर के एक जगह पे मिल जाती है लाइक दिस। ये ट्यूब का जो एक नेटवर्क सामने बना दिया, इसको बोलते हैं बच्चों water vascular system, ठीक है। तो ऊपर की तरफ अगर इसका ऊपर का हिस्सा देखेंगे तो ऊपर की तरफ एक एंट्री वाला रीजन होता है यहाँ पे ऐसे करके, ठीक है। इसको हम बोलते हैं, यहाँ पे ऐसे जालियां सी बनी होती है, यहाँ से पानी छन के, यहाँ से वाटर एंटर करता है, पानी छन के और इन ट्यूब्स में आ जाएगा और सारी ट्यूब्स में ऐसे अलग-अलग डायरेक्शन में ये मूव करेगा और वाटर को ट्रांसपोर्ट करेगा, ठीक है। तो यहाँ से वाटर की एंट्री होती है, तो इसको फनल लाइक जो ये स्ट्रक्चर है, जाली सी लगी होती है इसमें, इसको बोलते हैं बच्चों मैड्रीपोराइट। मैड्रीपोराइट से वाटर एंटर करता है और इन सभी ट्यूब्स में फैल जाता है, तो इन ट्यूब्स को हम बोलते हैं water vascular system. अब इसमें जो ये बीच में जो रिंग बन रहा है इसको बच्चों बोलते हैं this is canal ring. इसके बीच में ऊपर की तरफ अगर देखोगे तो यहाँ पे बीच वाली जगह पे ऊपर की तरफ, ठीक है, ऊपर की तरफ प्रेजेंट है anal pore. Here is anal pore, और बिल्कुल नीचे की तरफ होता है इसका mouth. तो mouth नीचे की तरफ है तो हम दिखा नहीं सकते इसको, ठीक है ना। तो ऊपर की तरफ एनाल पोर है और भी इसके जस्ट बिल्कुल नीचे की तरफ इसका mouth प्रेजेंट होता है, और mouth और एनाल दोनों रीजन प्रेजेंट है। That means digestive system complete है, हम ऐसा बोल सकते हैं, राइट, क्योंकि mouth और एनाल दोनों रीजन सेपरेट सेपरेट हैं, कंप्लीटली डेवलप हैं, that means they have complete digestive system. अब बच्चों सबसे पहले तो ये water vascular system जो हमने बनाया है, जो वाटर का है, यहाँ से वाटर बाहर निकल जाएगा इधर से, ठीक है। यहाँ पे स्पेशल स्ट्रक्चर लगे होते हैं जिनको हम बोलते हैं ट्यूब फीट। यहाँ पे ऐसे करके these are tube feet, तो इन ट्यूब फीट से वाटर बाहर निकलता है like this, these are tube feet.
यहाँ से वाटर बाहर निकल जाएगा, यहाँ से मैड्रिपोराइट से एंटर करेगा और सभी में फिर ट्यूब फिट से वाटर बाहर निकलता है। So what is this the purpose of this water vascular system? Water vascular system का मेन रोल है बच्चों, इसको locomotion में हेल्प करेगा, क्योंकि अंदर से जो ये प्रेशर क्रिएट होगा उसकी वजह से ट्यूब फिट से जब वाटर निकलेगा तो उसके प्रेशर से ये अपनी बॉडी को एक जगह से दूसरी जगह पे लॉन्च कर पाएगा, ठीक है ना। जैसे रॉकेट लॉन्च होती है तो जब यहाँ से वाटर निकलेगा तो ये प्रेशर से मूव करेगा। That means water vascular system इसको locomotion में हेल्प कर रहा है। तो चलिए इसके फंक्शन लिखते हैं कि करके। Locomotion में हेल्प करता है फर्स्ट फंक्शन, फूड को capture करने में हेल्प करता है सेकंड फंक्शन, ओके। और इसके अलावा respiration में भी हेल्प करता है, क्योंकि ये क्या करेगा, वाटर के अंदर जो भी गैस वगैरह होगी उसको एक्सचेंज करके अपनी बॉडी में ये ले लेगा। तो गैसेस एक्सचेंज में भी हेल्प कर रहा है ये वाटर। तीन काम हो गए। एक्सक्रीशन के लिए इसके पास कोई भी स्पेशल स्ट्रक्चर नहीं है बच्चों। So you can say that excretory system इसमें एब्सेंट होता है, excretory system इसमें एब्सेंट होता है। तो अब आप सोचोगे कि सर इसके अंदर जो नाइट्रोजन वेस्ट बनता है वो बाहर कैसे निकलेगा? तो पहली बात तो बच्चों इसके अंदर जो नाइट्रोजनस वेस्ट बनता है वो होता है अमोनिया, ठीक है। अमोनिया लिक्विड है तो उसको निकालने के लिए क्या करेगा, अपने रेस्पिरेटरी सरफेस का यूज करेगा। जहां से ये respiration कर रहा है वहीं उसी को यूज करेगा और उस वाटर के अंदर ये अपना नाइट्रोजन वेस्ट डाल देगा। That means respiratory surface का यूज करके ये नाइट्रोजन वेस्ट को एलिमिनेट करेगा। ये वाटर के अंदर ही छोड़ देता है अपना respiration, जो भी नाइट्रोजन वेस्ट होता है। So it uses respiratory surface, it uses respiratory surface to eliminate nitrogen waste, okay. कोई स्पेशल स्ट्रक्चर इसके अंदर नहीं है एक्सक्रीशन के लिए। बच्चों इनके अंदर मेल और फीमेल जो है वो दोनों अलग अलग होते हैं। That means you can say they are dioecious animals, they are dioecious animals और you can say unisexual animals. इनके अंदर रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स वेल डेवलप होते हैं, इसीलिए ये sexual reproduction कर सकते हैं। Then ये क्या करते हैं, अपने गैमेट्स को वाटर में रिलीज कर देते हैं। जैसे कि जो Asterias है, Star fish का हमने एग्जांपल लिया था, Star fish अपने गैमेट्स को वाटर में रिलीज कर देंगे और इनके मेल और फीमेल गैमेट वाटर में ही फ्यूज होते हैं, यानी कि बॉडी से बाहर इनका Fertilisation होता है। इस तरह के Fertilisation को बोलते हैं बच्चों external Fertilisation, क्योंकि गैमेट बॉडी से बाहर मिल रहे हैं, पानी में जाकर के इन दोनों के गैमेट मिलते हैं, external Fertilisation.
अब Fertilisation के बाद में बच्चों जो जाइगोट बनेगा, जाइगोट क्या करेगा, सबसे पहले लार्वा बनाएगा। मान लीजिए ये जाइगोट है, जाइगोट लार्वा बनाएगा, ठीक है। लार्वा free-swimming larva बनता है, ये ध्यान रखना, free-swimming, इसका लार्वा पानी में फ्रीली स्विम कर सकता है, free-swimming larva है, ठीक है। और फिर ये लार्वा अडल्ट में चेंज हो जाएगा। और जब भी बच्चों लार्वा स्टेज की बात होती है तो ऐसी डेवलपमेंट को क्या बोलते हैं, मैंने करवाया हुआ है आपको कि जब भी लार्वा स्टेज प्रेजेंट हो तो उसको बोलेंगे हम indirect development. अगर लार्वा स्टेज एब्सेंट हो तो डायरेक्ट डेवलपमेंट, बट अगर प्रेजेंट हो तो indirect development. तो ये सारे के सारे कॉन्सेप्ट हमने सीख लिए echinodermata के बारे में बच्चों। अब चलिए हम इनके कुछ एग्जाम्पल्स कर लेते हैं। देखिए फर्स्ट एग्जाम्पल जो हमने आज किया है वो है Star fish का। Star fish का बायोलॉजिकल नेम आपको ध्यान होना चाहिए, इसका जो जेनरा नेम है सिर्फ वही ध्यान रखना है, उसको बोलते हैं Asterias. इंपॉर्टेंट है बच्चों, क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नेक्स्ट आपको ध्यान रखना है Echinus, that is sea urchin. See the third example, Antedon. Antedon का नाम है बच्चों sea lily. Then fourth example is Cucumaria, that is sea cucumber. Okay, screen पे सभी की फोटो फ्लैश हो रही है ताकि आपको हमेशा ये ध्यान रहे कि कौन सा ऑर्गेनिज्म कैसा दिखता है। और लास्ट एग्जांपल आपको ध्यान रखना है बच्चों, Ophiura. Ophiura बोलते हैं Brittle star. ओके, तो ये पांच एग्जाम्पल सभी बच्चों को अच्छे से याद होने चाहिए। सो दैट्स इट, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में जहां पे हम हेमिकॉर्डेटा का जिक्र करेंगे।